नमस्कार, सलाम दोस्तों, कैसे हो आप लोग? काफ़ी दिनों के बाद आज फिर से एक मैं आप लोगों के सामने आया हूँ। कुछ ख़ास जगह पे कुछ ख़ास ऐसा फुटबॉल उत्सव है। और मैं बताना चाहूँगा कि आज मैं हूँ जैप वन ग्राउंड डोरंडा में। यहाँ होने जा रहा है झारखंड की राजधानी रांची में पहली बार office league, inter office league, जिसमें मैं इसकी खास जानकारी आपको देता रहूँगा और मैं इसकी आगे की और जो भी गतिविधियाँ होंगी, मैच के जो भी अपडेट्स होंगे, मैं आपके साथ हमेशा जुड़ा रहूँगा। ये आज दिनांक 22 मार्च से 27 मार्च तक चलेगी और काफ़ी मज़ा आने वाला है। रांची के जितने भी अच्छी अच्छी टीमें हैं सभी यहाँ शिरकत कर रही हैं। तो इस टूर्नामेंट के बारे में और इसकी विस्तृत जानकारी के लिए आज मैं आ, हमारे साथ मैं काफ़ी बिजी पर्सन को लेकर के आया हूँ। हमारे साथ हैं इस टूर्नामेंट के अध्यक्ष और CAA मतलब छोटा नागपुर एथलेटिक्स एसोसिएशन के अध्यक्ष श्री ANGELO COOKE सर। स्वागत है सर आपका।
Thank you.
कैसे हैं सर?
मैं ठीक हूँ विपिन, एकदम बढ़िया।
दादा सबसे पहले मैं जानूंगा कि ये जो कॉन्सेप्ट है ऑफिस लीग, ये तो मैं भी पहली बार सुना हूँ और जब से मैंने जब जब भी मैं खेला हूँ तब ये होती नहीं थी। तो ये ऑफिस लीग है क्या और इसका क्या महत्व है?
हाँ विपिन, मैं एक चीज़ बता दूं, ये ऑफिस लीग हम लोग ने इस साल पहली बार रांची में, क्योंकि मुझे खेलते हुए रांची में कम से कम आए हुए रांची में मेरे को मुझे चालीस साल हो गया और हमने अपना करियर का बीस साल तो कम से कम फुटबॉल में गुजारा है, लेकिन हमने कभी नहीं देखा कि ये ऑफिस लीग कभी भी हुई है करके। तो इसका हम लोग का शुरुआत है ये, और ये हम लोग चाहते हैं कि ये हमेशा चले और ये हम लोग के बैनर तले ही चले या कोई भी चलाए, लेकिन ये चले। और इसका मेन ऑब्जेक्ट है आज के दिन में क्या है कि जैसा उन दिनों पहले होता था क्या है कि प्लेयर की रिक्रूटमेंट होती थी, हर संस्था जैसे मेकॉन, एजी, रेलवे, ये सब प्लेयर रिक्रूट करते थे। लेकिन अब क्या है, धीरे धीरे ये डाइआउट हो रहा है। तो अब क्या है कि मैं चाहता हूँ, मैं अपना संदेश यही देना चाहता हूँ कि ऑर्गेनाइजेशन को कि कम से कम लड़कों को इस टीम में लाए, अपने जगह में लाएं। और ठीक है, नौकरी आप नहीं दे सकते हैं अगर आप सक्षम नहीं है, कम से कम उनको एक ऐसा स्टाइपेंड दीजिए जिससे लड़कों का क्या है, क्योंकि टू बी वेरी फ्रैंक जब हम लोग आए थे उस समय तीन सौ रुपया मिलता था हम लोग को। हम लोगों ने स्टाइपेंड में खेला, उसके बाद में एक साल, दो साल, तीन साल के बाद हम लोग की नौकरी पक्की हुई। तो फिर एक क्या होता है कि एक प्लेटफॉर्म बनता है। अगर आज हमें नौकरी नहीं मिलता है तो जब कोई भी टीम अच्छी खेलती है, लड़के लोग अच्छे खेलते हैं, तो उससे क्या होता है कि और लोग जो है, और लोग जो बाहर के जो ऑर्गेनाइजेशन है वो उनको पिकअप करके ले जाती है।
<clears throat> जैसा पुलिस पुलिस की टीम जब रिक्रूटमेंट होती है तो बोलते हैं अरे मेकॉन का प्लेयर है, एजी के जैसी। एजी में जब रिक्रूटमेंट होता है बोलते हैं अरे मेकॉन का प्लेयर है या कहीं का भी अच्छा प्लेयर है, तो उससे उन लोग उनको उठा के अपने यहाँ पे नौकरी देते हैं। तो मेरा ये है कि अगर ये टीम सब जितनी भी पब्लिक सेक्टर है या सेंट्रल गवर्नमेंट की टीम है, अगर ये प्लेयर को रिक्रूट करते हैं तो इससे क्या होगा कि प्लेयर का भविष्य बनेगा और एक लड़कों में जुनून आएगा कि चलो ठीक है, मेरे को करियर बनाना है फुटबॉल में, मेरे को नौकरी मिलना है और मैं नौकरी के द्वारा हम ज़रूर जितने में मेहनत करेंगे। तो मैं यही चाहता हूँ, मेरा यही संदेश रहेगा और ऑर्गेनाइजेशन को कम से कम प्लेयर को प्रति आप लोग कुछ करिए, सोचिए प्लेयर के बारे में कि ये प्लेयर, क्योंकि आज के दिन में क्या होता है कि प्लेयर एक सर्टेन लेवल तक जाने के बाद में वो ख़त्म हो जाता है, क्योंकि कारण होता है क्या है कि उसको कोई ओपनिंग नहीं मिलता।
दादा एक चीज़ मैं बीच में जानना चाहूँगा कि ये क्या ऐसा है कि रांची के, विशेषकर मैंने रांची में देखा कि बहुत से ऐसे प्लेयर जिनका एज है लेकिन नौकरी लगने के बाद वे मैदान से खोते चले जाते हैं।
कारण यह है कि देखो प्रैक्टिस, आप जितना टीम बाहर खेलेगी, ठीक है, जितना टीम बाहर खेलेगी ऑटोमेटिक है कि ये प्लेयर में क्या है कि जुनून एक बढ़ेगा कि चलो ठीक है मुझे वहाँ खेलना, वहाँ खेलना, यहाँ खेलना करके। लेकिन यहाँ पे क्या है कि लिमिटेड टूर्नामेंट आजकल होता है, ठीक है। इसके कारण क्या होता है कि एक बार ऑफिस ज्वाइन किया ना, उनको क्या बोलता हूँ उनको रिलीज होती है ऑफिस से, तो उनको क्या होता है कि वो बाइंडिंग हो जाते हैं। हम लोग के दिनों में क्या था, हम लोग को फर्स्ट हाफ में नौकरी, सेकंड हाफ में प्रैक्टिस। अगर सेकंड हाफ में मैच है तो first half office, second half छुट्टी। तो हम लोग का सालों भर हम लोग का फर्स्ट हाफ में प्रैक्टिस ही होता था। तभी मेकॉन उन दिनों, मैं मेकॉन के नहीं बोलूँगा क्योंकि मैं मेकॉन का हूँ, और लोगों की बात करता हूँ, और भी लोग टीम जो प्लेयर को स्पेयर करते थे ताकि उन लोग प्रैक्टिस करें, लीग खेले, टूर्नामेंट खेले और रिजल्ट लाए। <clears throat> प्लेयर खेलते हैं टीम के लिए, टीम बने कंपनी के लिए, और कंपनी का जब नाम होता है तो ये नहीं बोलते हैं कि अरे वो कुक खेला है या वो खेला ये खेला, वो लोग बोलते हैं कि अरे मेकॉन की टीम या एजी की टीम चैंपियन हुई है या रेलवे की टीम चैंपियन हुई, वो रेलवे का नाम जाता है, प्लेयर का नाम नहीं जाता है।
जी की टीम बिल्कुल।
तो मेरा यही रहेगा कि मैं चाहूँगा कि जो संस्था है वो प्लेयर को मोटिवेट करे, छोड़े उनको प्रैक्टिस करने के लिए, तभी देखिएगा आपको रिजल्ट मिलेगा। और लड़के लोग भी क्या पाँच साल क्या दस साल भी हो सकता है खेलेंगे।
दादा एक पॉजिटिव वे भी है कि हो सकता है कि कंपनी को ऐसा लगे कि हमें भी अपनी टीम देनी चाहिए, तो हो सकता है कि कुछ ऐसा रिक्रूट रिक्रूटमेंट हो उनकी तरफ से, ऐसा कुछ हो सकता है क्या?
बिल्कुल हो सकता है, क्योंकि ये तो प्लेटफॉर्म हम लोग ने इसी का हम लोग का मेन उद्देश्य यही है कि भाई ठीक है, आप हम लोग का कारण क्या है, आज जितनी भी टीम यहाँ पे उसमें क्या है, बहुत से टीम अभी नहीं खेली, जिसमें जैप, आईजी, आपका स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड, सेल की टीम, ठीक है, बहुत अच्छी टीम है।
जो कि काफ़ी अच्छी टीम थी।
अभी इन लोग क्या है कि जब इनको पता चला, हम लोग के पास में कल भी हम लोग जब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, बहुत सी टीम आए, दादा हम लोग को टीम ले लीजिए ना। हम लोग बोले फिक्सर बन चुका है, अब आने वाला साल में आप लोग आइए, हम लोग जरूर आप लोग को लेंगे। हम लोग यही चाहते हैं कि आने वाला सालों में और ये भव्य होगा, हम लोग ये चाह, यही हम लोग की उम्मीद है। एंड हम चाहते हैं कि टीम जो आने वाली टीम है वो ज़रूर इसमें पार्टिसिपेट करेगी। हम लोग कोशिश करेंगे। ठीक है, ये हफ्ता हम लोग क्या है कि हम लोग को एक चीज़ ग्राउंड, आप भी खेले हो, <laughs> आप सेल से खेले हो, आपको अच्छी तरह मालूम है, क्योंकि फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे क्या है कि ग्राउंड की बहुत कमी होती है। आज हम लोग को जैप एक ग्राउंड दिया है, तो हम लोग उम्मीद करते हैं कि हमारे कमांडेंट साहब जो है ये हम लोग के लिए एक रास्ता खोल दे, तो हम लोग इस ग्राउंड को हम लोग और भी टूर्नामेंट कराएंगे जो हम लोग के टाइम में होता था। आपको शायद मालूम होगा बिपिन, जब हम लोग यहाँ खेलते थे प्लेयर लोगों को घुसने का मौका नहीं मिलता था उस समय।
नहीं नहीं, आप हमारे चाचा के साथ खेले, मैं काफ़ी छोटा था, संजय कुजूर हमारे चाचा हुए, काफ़ी छोटा था और आप लोगों का गेम देखने आता था मैं।
तो, तो उन दिनों याद करोगे, उन दिनों याद करोगे, हम लोग की टीम जब आती थी हम लोग को बाहर खड़े रहना पड़ता था क्योंकि गेट में जगह नहीं रहती थी, इतनी खचाखच स्टेडियम भरा रहता था।
जगह नहीं होता, बिल्कुल सही बात।
आज के दिन में यह ख़त्म हो रहा है, तो हम लोग चाहते हैं कि ये धीरे धीरे करके उठे। और हम लोग देखो स्पोर्ट्समैन जो होता है ना ऑलवेज आगे का सोचता है, वो कभी नहीं सोचा है कि छल कपट ये चीज़ नहीं है। मैदान में बोलते हैं ना, जब जर्सी पहनते हैं वो सीनियर हो जूनियर हो कोई आदमी को कोई मतलब नहीं होता है। वो बोलते हैं ना खेलना है टीम के लिए खेलना है, बस मेरा यही रहेगा मैसेज, यही रहेगा, सीनियर हो जूनियर हो मैदान में जब तक है खेलो, दम लगा के खेलो, और उसके बाद में रिजल्ट तुमको अपने से मिलेगा।
अच्छा, एक बात है दादा, इस टूर्नामेंट के बारे में जानना चाहूँगा कि आ, क्या खासियत है और कौन कौन सी टीमें आ रही हैं इस
इसमें देखिए, इसमें टीम नहीं मिलने के कारण हम लोग ने मनरेगा और, और एनजीओ की दो टीम को लिए हैं, और भी जैसा मेकॉन हुआ, सेल मेकॉन हुआ, रेलवे हुई, एजी की टीम हुई, सीसीएल है, सीएमपीडीआई है, ठीक है। और उसके बाद में एक और भी हम लोग पीएनटी उनटी का कोशिश की, रिम्स एक डॉक्टर की टीम है जो मैंने सरप्राइजिंग है, मुझे नहीं पता था कि डॉक्टर लोग भी प्रैक्टिस करते हैं करके।
रिम्स से बहुत बहुत करते हैं।
और मैं सुना हुआ कि जैसा हम लोग को पता चला कि नहीं डॉक्टर लोग बहुत अच्छे हैं, एक कोई डॉक्टर मिस्टर अमित हैं, हाँ डॉक्टर अमित हैं, उनसे मैंने बात किया तो बोला कि मेरे मैं बोला देखिए आपका ज़रूरी नहीं कि डॉक्टर रिम्स मीन्स आपके एम्प्लॉय कोई भी हो, वार्ड बॉय भी होगा चलेगा, आपके वो टेक्नीशियन भी होगा चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, आपका टीम रिम्स को रिप्रेजेंट कर रहा है, that's enough, आज जरूर टीम को लेके आइए करके।
हाँ, अमित मुंडा।
एंड उनका सहयोग रहा, बोले ठीक है मैं टीम दूंगा करके। तो यही है कि हम लोग कोशिश करते हैं और आने वाला साल हम लोग को किसी के पास जाना नहीं पड़ेगा। आप देखोगे बिपिन कि ये देखोगे ना, हम लोग के पास खुद लोग आएंगे कि भाई मेरा भी टीम आप एंट्री कर लीजिए करके। तो मैं समझता हूँ, मैं ये नहीं बोलूँगा कि आने वाले साल में मैं उनको नहीं लूँगा, ठीक है, इस बार टाइम की कमी थी करके हम लोग नहीं उनको इंक्लूड कर सके, बट आने वाले दिनों में हम लोग एक, एक क्या कहते हैं, एक कैलेंडर बनाएंगे जिसमें ये ऑफिस लीग भी उसमें रहेगा, ऑफिस टूर्नामेंट भी एक रहेगा, ताकि लोगों को दो महीना तीन महीना पहले पता चल जाएगा कि हाँ भाई ठीक है ये टूर्नामेंट होने वाला है, हम लोग को टीम बनाना है, हम लोग को खेलना है।
आ, दादा एक चीज़, काफ़ी हमारे व्यूवर्स हैं, आ, उन्होंने हमें मैसेज किया, आ, जानना चाहा कि इस टूर्नामेंट के बाद, मतलब ये ऑफिस लीग के बाद आ, अगला कौन सा कदम होगा सीएए का?
देखिए आधा कल कल हम तो हम लोग तो यही चाहेंगे कि नेक्स्ट हम लोग जो कोशिश करेंगे रांची लीग।
रांची लीग।
रांची लीग क्या है कि बहुत दिनों से बंद हो गया। आज के दिन में क्या है कि प्लेयर बेचारे क्या है कि आजकल इतना खस्सी टूर्नामेंट खेल रहे हैं, तो उनको क्या है कि अभी पैसा पैसा कब तक है, जब तक टूर्नामेंट चल रही है। आज यहाँ दो लाख का टूर्नामेंट, वहाँ तीन लाख का टूर्नामेंट, लेकिन क्या होता है इसका प्लेयर का करियर ख़त्म होता है। अगर प्लेयर को इंजर्ड होता है वो एक हज़ार दो हज़ार कोई मायने नहीं रखता।
समझे ना? तो मैं चाहता हूँ कि ये लीग हम लोग का चले, लीग में खेले, डिस्ट्रिक्ट होगा, डिस्ट्रिक्ट के बाद स्टेट जाएगी टीम, और स्टेट के बाद में ऑटोमेटिक है कि एक बार सर्टिफिकेट कोई लाता है तो ये कंपनी जितनी भी है ना, वो देखते हैं कि भाई ठीक है आपके पास स्टेट का सर्टिफिकेट है तो प्रायोरिटी उनको देता है, यूनिवर्सिटी की टीम के यूनिवर्सिटी का सर्टिफिकेट तो उनको प्रायोरिटी मिलता है। इसका यही मतलब है कि भाई ठीक है खेलो बढ़िया से, और हम लोग का यही मुद्दा है कि हम लोग आने वाला इसमें हम लोग लीग श्योर और हंड्रेड परसेंट हम लोग लीग को कराएंगे। ये एक शुरुआत है, एक सीए का ये शुरुआत है। हम लोग चाहेंगे कि ये लीग में आए। और मैं ये नहीं, और एक चीज़ मैसेज देना चाहता हूँ, ये ऐसा नहीं है कि मैंने जो लास्ट टाइम लीग में पार्टिसिपेट नहीं, में ऐसा नहीं है। कोई भी टीम आए लीग में जो ए डिवीजन में खेल रहे हैं, दे आर मोस्ट वेलकम. हम लोग हमेशा उनका ये करेंगे। देखो स्पोर्ट्समैन लोग कभी भी गिला शिकवा नहीं देखते हैं, वो पीछे का नहीं देखते हैं कि उनसे मेरा बात होता है नहीं होता है, ऐसा कुछ नहीं है। इससे क्या होता है कि हम आपस में लड़ते हैं, सफ़र होता है प्लेयर, जिसको हम नहीं चाहते हैं चीज़। आए टीम आए, पार्टिसिपेट करे, एंड सबको कहने का अधिकार है। मैं प्रेसिडेंट हूँ तो ये नहीं होता है कि मैं झंडा गाड़ दूंगा तो मैं जो बोलूँगा वो चीज़ होगा, वो चीज़ नहीं। मैं चाहता हूँ कि सब मिलके टीम के जर्सी जब पहनते हैं तो उस समय हम लोग सारे लोग बराबर।
सारे लोग बराबर होते
तो जूनियर भी सीनियर को गाली देता है, हम लोगों ने बहुत जूनियर को गाली दिया, जूनियर लोग भी हम लोग को बहुत गाली दिए, तो वैसा मैदान में वो चीज़ नहीं आता। मैदान के बाहर सब भाई अपना सीनियर जो भी मेंटेन करना वो करना। That's all Bipin, and I think ये मैसेज लोगों के पास जरूर जाएगा अच्छी तरह से।
बिल्कुल बिल्कुल दादा, और आप तो काफ़ी आज बिजी हैं, अभी इतना बड़ा टूर्नामेंट कराना है जिसकी आज शुरुआत है, तो हमारी शुभकामनाएं रहेंगी दादा दिल से आपको, और आप अच्छे से अच्छा और भी टूर्नामेंट कराते जाएं।
जी हाँ, श्योर श्योर,
और बिल्कुल जब भी आप हमें याद करें, मैं आपके साथ एक पुराने खिलाड़ी के साथ साथ जो भी मैं कर सकूँगा ज़रूर करूँगा आपको।
मैं जरूर मैं जरूर जरूर जरूर।
तो इसके लिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ आपको।
Thank you Bipin, thank you very much.
Thank you. तो ये थे हमारे साथ CAA के President, अपने समय के बेहतरीन खिलाड़ी और फिलहाल मेकॉन स्पोर्ट्स क्लब को देखने वाले और छोटा नागपुर एथलेटिक्स एसोसिएशन के President श्री ANGELO COOKE जी। काफ़ी जानकारियां दी इन्होंने, खेल की, खेल के बारे में बतलाया और टीमों को कैसे रहना है, क्या करना है, इसके बारे में बतलाया। और आज इस टूर्नामेंट का आगाज़ है। पल पल हम आपके साथ बने रहेंगे, मैच की हर अपडेट्स आपको देते रहेंगे। हमारे साथ कैमरा में रहेंगे विजय जी और मैं आपका दोस्त बिपिन पी कुजूर। तो अब फिर से एक बार कहूँगा, लेट्स फुटबॉल।